अजमेर दक्षिर से विदायक वपूरु मंत्री अनिता बदेल ने आज सरकार को एक बार फिर आड़े हातों लेते वे कई संगीन आरोप लगाए। 15,000 पात्र दारकों को मैसेज किया। लेकिन 13 जून तक भी किसी को राशन नहीं मिला। सभी अलग-अलग दुकानों पर चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन खाद्यान उपलप्त नहीं कराया गया। ऐसे में सरकार बारतिय जिंता पार्टी विदान सभा शेत्रों में गेहूं नह रही है और उन्होंने इस मौकी पर कॉंग्रिस को भी आड़े हाथों लेते हुए कहा कि वह अलग-अलग शेत्र में जाकर देखें कि सरकार आम जंता पर गरिब की रोटी छीन रही है और उन तक राशन नहीं पहुच रहा। यहां तक की बीपियल दारकों को भी राशन नह नहीं दिया जा रहा। उन्होंने कहा कि इस तरह अगर राशन नहीं दिया जाएगा तो भारतिय जंता पार्टी की विदायक चुप नहीं बैठेंगे और जब तक केंद्र द्वारा दिये जाने वाले तीन महिने का राशन लोगों तक नहीं पहुचेगा वह गर पर नहीं बैठेंगी और लगातार सरकार को गेरने का काम करेंगे। अजमेर के ऐसे लगबग 58,000 लोगों ने इमित्र पर जाड़कर रजिस्टेशन कराया है। सरकार की तरफ से सभी को ये मैसेज डाला गया और ये वहवाई ली गई। कि राजस्थान सरकार इमित्र के माध्यम से ऐसे 58,000 अजमेर के परिवारों को खाड़य समगरी वित्रित करेगी 12 तारिक से। आज 12 तारिक की बजाए 13 तारिक हो गई है। मैं इस राशन के दुकान पर खड़ी हूँ। मैं अंदर माथुर जी की राशन के दुकान है और मैंने इनकी दुकान का भी निरिक्षन किया है। इनको अभी तक खाड़्यान पहुचा ही नहीं है। डियसो की तरफ से अलाटमेंट ही नहीं हुआ है। कल भी दिन बर ऐसे बहुत सारे लोग परिशान हुए। और वो निराश होकर के घर लोटे। आज भी मेरे पास देखिए ये दो तो राशन काड़ हैं बाकी पीछे जो लोग खड़े हैं। वो लोग भी राशन लेके आये हैं। ये बीपियल का राशन काड़ है। जो हमारे बीपियल के राशन काड़ में गंगाराम जी का राशन काड़ है। ये गंगाराम जी के राशन काड़ बीपियल होने के बावजूद इनको गेव नहीं मिल रहा है। जबकि व्यवस्ता यह है कि किसी भी राशन की दुकान से ये राशन ले सकते हैं, लेकिन फिर भी इनको राशन नहीं मिला है, ये दूसरा जो राशन कार्ड है, वो राशन कार्ड शंकर जी गौड का है, शंकर जी गौड का रेजिस्टेशन नमबर जो इमित पर उन्हों ने उसकी स्लिप भी है इसके बाउजुद भी वो कल पूरे दिन बर चक्क लगाए हैं और लगा करके निराश होकर के घर बैठ गए हैं ये सरकार समय पर भी व्यवस्ता नहीं कर पाई और ऐसे हजारों लोगों को परिशान कर रही है आत्मिरवर भारत योजना के तैप प्रधान को तरस रहे हैं इस सरकार को मैं क्या कहूं यदि मैं कहती हूं तो कुछ कॉंग्रेस के लोग कहते हैं सरकार की भषना कर रहे हैं अब कॉंग्रेस के लोग जा करके देखें दुकानों पर कि किस तरह से लोग परिशान होकर के वापत घर लोट रहे हैं मुझे लगता है कि य इस वज़े से यह हो रहा है अजमेर में चुनकी विधाय कनीता बदेल है और सब्सक्राइबु नाशन को नहीं बाटना है केकड़ी में राशन बट रहा है तो केकड़ी संभाग का मुख्याला अजमेर होने के बावजुद अजमेर में राशन नहीं बट रहा है और केकडी में राशन बट रहा है और अभी जो आने वाला राज्यसभा का चुनाव है उस चुनाव में निर्दलिये जो हमारे विदायके किशनगड के उन निर्दलियों का वोट लेने के लिए उन्होंने किशनगड की राशन की दुका कि दुकान पर जब तक एक एक व्यक्ति को गेहु नहीं मिल जाएगा जब तक हम चैन से नहीं बटेंगे ये प्रदान मंत्री जी के द्वारा दिया गया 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 इसलिए जब तक आम व्यक्ति इसका अपात्र व्यक्ति जिसने रिज्ट्रेशन कराया है उसको गेहु नहीं म साफ से ये गेवों का वित्रन होगा कई राशन के दुकान के भाईयों को भी मैं निवेदन करना चाहती हूं कि इस लोकडाउन की अवडी में वो भी जनता का साथ दें और जो गेवों आया है वो पूरा का पूरा उस आँ व्यक्ति को दें ताकि उसकी घर गरस्ती चल सके ये सरकार कताई नहीं बाटना चाती है ये दोश मैं लगाती हूं ये दोशारोपण मैं सरकार पर करती हूं और मैं ये कहना चाहूंगी मीडिया के भाईयों को भी कि मीडिया के भाई भी इस बात को जगे जगे तक पहुँचा है जन जन तक पहुँचा है कि ये आपके हक का ग सब्सक्राइब करें उस आम आदमी के साथ खड़े हो करके उसकी जीवी विलिशा को उसके जीवन को आगे बढ़ाने की कोशिट कर सकते हैं देखिए मैंने वापस आग्रह किया है उचित मुल्य के दुकान वाले राशन के भाईयों को मैंने आग्रह किया है कि वो किसी भी तरह से जनता का सयोग करें और यदि उसके पास खाद्यान है तो वो BPL कार्ड़ारियों को वो खाद्यान बाटें जिनका राइस्टेशन हुआ है उनको भी बाटे और मेरा सरकार से भी यह कहना है कि वो इस खाद्यान को जब तक एक भी व्यक्ति नहीं ले लेता है तब तक बाटता रहे सिर्फ तारिक फिक्स नहीं करें कि हम 12 तारिक से 15 तारिक तक ही बाटेंगे या 12 तारिक से 17 तक ही बाटेंगे क्योंकि बहुत लोग जो निराश होकर के लौट चुके हैं उनको वापस लाने की जिम्मेदारी सरकार किये, उनको वापस गेवों बाटने की जिम्मेदारी सरकार किये, इसलिए सरकार को यह कर रहा चाहिए